इतनी पढ़ाई के बाद, आपको क्या लगता कि दुनिया के सबसे बड़े डिप्लमाट कौन थे? मैं कौनगा सबसे बड़े डिप्लमाट एक श्री कुष्ण थे, एक हन्वान जी थे. कि अगर आप उनको घूट नीती की परिपेक से देखें, कि किस सिचुएशन में थे, उनको मिशन क्या दिया गया था, किस तरीके से उन्होंने हैंडल किया था, और हन्वान जी ने तो माने उसके साथ इतना इंटलिजन्स भी और मिशन के आगे भी बढ़ गए थे, उन्होंने सीचा को फिजिक, वो कन्टैक्ट भी किया था, पूरी लंका की ख़बर ली, लंका को जला भी दिया उसके बाद, माने कैसे डिप्लमाट भी, उन्होंने all-purpose multi-purpose diplomat, तो अगर आज मैं आपको कहूंगा कि दुनिया के 10 strategic concept, जो आज की चर्चा में, आज के discourse में, 10 बड़े strategic concept जो international relation, मैं हर concept का आज को एक महाभारत में equivalent देशाएँ, कि अगर आप कहें, अरे आज multipolar world, उस समय भी, अगर कुरिज शेतर के मैदान में क्या हो रहा था, वो multipolar भारत था, जिसमें अलग-अलग राजे थे, सब को कहा गया कि आप उनके साथ हैं, मेरे साथ हैं, एक दो non-aligned निकले बिच में, जैसे बलरां थे या रुखमा थे, या अब हम कहते हैं कि ये globalized दुनिय क्या है, इंटरडेफेंदेंटन साम सब पर ये बाधायें हैं, constrained, अरुण की दुविधा क्या थे, constrain इथी, कि वो interdependent थे, emotionally interdependent, थे, कि मैं अपने रिस्तेजारों के खिलाफ मैं कैसे लड़ाय का था पर वो भी internet, physical, material interdependence थे, पर emotional interdependence थे, या हम कभी-कभी, हम कहते हैं, चलो हम strategic patience दिखाते हैं strategic patience का सबसे अच्छा उधारन जो है कृष्ण भगवान जिस तरीके से उन्होंने शिशुपाल को handle कि सौ बार उन्होंने शमा किया सौ बार उसके बाद आपको बता उन्होंने किया